Namaskar Doston, आखिरकार अखिलेश यादव आगरा में ही bharat jodo nyay yatra में क्यों शामिल हुए? वो चाहते तो रायबरेली में शामिल हो सकते थे, अमेठी में शामिल हो सकते थे, लखनऊ में शामिल हो सकते थे, अगर कहीं नहीं तो मुरादाबाद में शामिल हो सकते थे। लेकिन ऐसा क्या हुआ था कि अखिलेश आगरा में ही शामिल हुए? आखिर वो कौन सी वजह है? आपको इस वीडियो में वो वजह बताएंगे। दोस्तों, आगरा में ही शामिल होना अखिलेश की रणनीति का बड़ा हिस्सा था, क्योंकि अखिलेश इन दिनों अपने पिता मुलायम सिंह यादव के ही सियासी दांव पेच को आजमाते हुए नजर आ रहे हैं। मुलायम सिंह ने हमेशा पिछड़ों को केंद्र में रखकर सियासत की और अखिलेश भी पिता मुलायम सिंह के ही नक्शे कदम पर चल रहे हैं। उन्होंने छोटे-छोटे दलों को एक मंच पर लाने की कवायद शुरू कर दी है। इसके बाद पीडीए का नारा दिया और अब अखिलेश ने उसी आगरा को चुना जो समाजवादियों का गढ़ भी है और समाजवादियों के लिए एक कामयाब सियासी मंत्र भी है। दोस्तों, साल था 1993 का। मुलायम सिंह यादव ने आगरा में ही समाजवादी पार्टी की एक बड़ी बैठक की थी और इसी के बाद मुलायम सिंह यादव दूसरी बार यूपी की सत्ता पर काबिज हुए। 5 दिसंबर 1993 से 3 जून 1996 तक मुलायम सिंह यूपी के सीएम रहे। इसके बाद 2003 में आगरा में ही सपा का अधिवेशन हुआ और मुलायम इसके बाद फिर से यूपी के सीएम बने। 2009 में लोकसभा चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर से आगरा में मुलायम सिंह यादव ने समाजवादी पार्टी की बैठक की और 2009 के लोकसभा चुनाव में यूपी में सपा को सबसे ज्यादा 23 सीटें मिली। इस चुनाव में बीजेपी को सिर्फ 10 सीटें ही मिली थी। दोस्तों, इसके बाद आया साल 2012, मायावती यूपी की सीएम बन गई। 2012 में आगरा में ही सपा का अधिवेशन हुआ और इसके बाद हुए चुनाव में सपा को पूर्ण बहुमत मिली और अखिलेश यादव यूपी के सीएम बने। यानी आगरा हर बार सपा के लिए लकी रहा है। आगरा से सपा ने जब भी आगाज किया है तब उनका रिजल्ट हमेशा अच्छा ही रहा है और अखिलेश को अपने पिता के इस फॉर्मूले पर पूरा भरोसा है। इसीलिए जब कांग्रेस और सपा के गठबंधन के बाद पहला मौका आया जब दोनों नेताओं को एक साथ मंच शेयर करना था, तो उसके लिए अखिलेश ने भी आगरा को ही चुना। और अगर मुलायम सिंह का ये फॉर्मूला एक बार फिर से कारगर रहता है तो जाहिर है कि यूपी में इस बार के नतीजे सबको चौंकाने वाले होंगे। आगरा में उमड़ी भीड़ ने भी संकेत दिए हैं कि लोगों को अखिलेश और राहुल गांधी का गठबंधन इस बार खूब पसंद आ रहा है और ये अलायंस बीजेपी की मुश्किलों को बहुत बढ़ाने वाला है। वैसे भी 2019 के चुनाव में सपा को 18% से ज्यादा जबकि कांग्रेस को 6% वोट मिले थे और इस चुनाव में ये दोनों दल साथ हैं। सीट शेयरिंग हो चुकी है और साफ है कि मुस्लिम वोटर्स के बिखरने की आशंका भी खत्म हो गई है। ऐसे में यूपी में अखिलेश का पीडीए फॉर्मूला असरदार नजर आ रहा है।